Hello everyone, this is Siddharth Patel and welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पेसा एक्ट को पढ़ेंगे, Panchayat extension to schedule areas act. ठीक है, हमने पंचायती राज इंस्टीट्यूशन बहुत अच्छे से कवर कर लिया था and then we have cover municipalities. अब ये एक्ट का फुल फॉर्म है Panchayat extension to schedule areas act. हमने scheduled areas को भी बहुत अच्छे से समझ चुके थे। अगर आप प्रीवियस लेक्चर को देखोगे तो इसमें हमने शेड्यूल 5 को बहुत अच्छे से समझा था। तो ये एक्ट शेड्यूल 5 में जो एरियाज हैं उन्हीं के लिए है, ये एक्ट उन्हीं के लिए है। अगर आपको शेड्यूल 5 बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा तो ये एक्ट भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। So PESA Act of 1996, the provision of Part 9 of the Constitution relating to the panchayats are not applicable to the fifth schedule areas. जो पंचायती राज के जो प्रोविजंस थे, ठीक है, जो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था वो एप्लीकेबल नहीं था शेड्यूल 5 के एरियाज में, ठीक। However, the parliament may extend these provision to such areas subject to such exception and modification as it may specify. लेकिन पार्लियामेंट उस सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट को फिफ्थ शेड्यूल के जो एरियाज थे वहां पे लगा सकती है कुछ मॉडिफिकेशंस करके। अब शेड्यूल 5 में कौन-कौन से एरियाज थे एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। शेड्यूल 5 में हमने देखा था कि शेड्यूल 6 में ए टी एम एम है ना, आसाम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम, इन चार स्टेट को छोड़ के जहां पे भी ट्राइबल एरियाज हैं, जहां पे भी ट्राइबल एरियाज रह रहे हैं, उनको प्रेसिडेंट बताते हैं कि कौन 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 से एरिया को उनको scheduled areas घोषित करना है, एक्सेप्ट these 4 state, क्योंकि ये चार स्टेट के जो एरियाज हैं ये शेड्यूल 6 में आते हैं। ये किस में आते हैं? These comes under the schedule 6, ठीक है, ये शेड्यूल 6 में आते हैं। इनके अलावा जो दूसरे स्टेट्स है जहां पे भी ट्राइबल पॉपुलेशन रह रही है और जहां पे उस एरिया को नोटिफाई कर दिया जाता है कि ये शेड्यूल एरिया है, सो वो शेड्यूल 5 में आ जाते हैं। क्लियर है? 10 स्टेट्स हैं, 10 स्टेट्स में scheduled areas हैं एट प्रेजेंट। क्लियर है ये वाली चीज भी आपको? Under this provision the parliament has enacted provision of panchayats. Under this provision, the Parliament has enacted the provisions of the Panchayat Extension to the Scheduled Areas Act. Panchayat Extension to the Scheduled Areas Act 1996, known as PESA Act or the Extension Act. Parliament ने शेड्यूल 5 में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के जो प्रोविजंस थे उनको अप्लाई करना था, इसलिए पार्लियामेंट ने ये लॉ बनाया। अगर आपको ध्यान हो तो जब हम शेड्यूल 5 पढ़ रहे थे तो हमने शेड्यूल 5 में देखा था कि बहुत सारे लॉज ऐसे होते हैं जो वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होते हैं, या होते भी हैं एप्लीकेबल तो वो सब्जेक्ट टू सम मॉडिफिकेशंस होते हैं, कुछ अमेंडमेंट किए जाते हैं, कुछ रेस्ट्रिक्शंस होते हैं और फिर वहाँ पे अप्लाई किए जाते हैं, क्योंकि scheduled areas हम इस पर्पज से बनाते हैं Scheduled areas इस पर्पज से डिक्लेयर किए जाते हैं क्योंकि इन एरियाज को, मान लो ये शेड्यूल एरिया है, ये शेड्यूल 5 के अंदर आता है, मध्य प्रदेश का ये शेड्यूल एरिया, ठीक है, ये मध्य प्रदेश स्टेट है और ये शेड्यूल एरिया है। तो इस एरिया में कुछ ऑटोनॉमी देने के लिए, कुछ ऑटोनॉमी रहे लोगों के पास में, इसलिए यहाँ पे पार्लियामेंट के जो भी लॉज वगैरह रहते हैं वो थोड़े एक्सटेंडेड फॉर्म में आते हैं क्योंकि यहाँ पे ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है और ये हम लोगों से, ट्राइबल पॉपुलेशन हम लोगों से अलग है, इनका उतना डेवलपमेंट नहीं हो पाया है, इनकी लैंग्वेज अलग है, इनके कस्टम रिलीजन अलग है। जो majority of the Indian citizens है उनसे इनकी पॉपुलेशन कंप्लीटली डिफरेंट है, इनके अपने अपने लॉज चलते हैं। तो इन्हें हमने कुछ ऑटोनॉमी दी है, इन्हें इंडियन पार्लियामेंट ने कुछ ऑटोनॉमी दी है कि हाँ आप अपना गवर्नेंस खुद कर सकते हैं, क्योंकि हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जो ट्राइबल पॉपुलेशन है ये इंडिया की मेजॉरिटी वाली पॉपुलेशन के साथ में मर्ज हो जाए धीरे धीरे, प्लस उनका जो कल्चर है, उनका जो हेरिटेज है वो भी प्रिजर्व होता रहे। ये इतना आपको समझ में आ गया। सो, जब पंचायत का ये जो एक्ट लागू करना था, ये जो एक्ट इन एरियाज में जब लागू करना था तो कुछ एक्सटेंशन, कुछ मॉडिफाई किया गया, जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के जो आर्टिकल्स थे उनमें कुछ मॉडिफाई किया गया। इन लोगों को ज़्यादा ऑटोनॉमी दी, ट्राइबल पीपल्स को ज़्यादा ऑटोनॉमी दी, ग्राम सभा को ज़्यादा ऑटोनॉमी दी और फिर ये एक्ट इंप्लीमेंट हुआ। और शेड्यूल 6 में क्या था, एक क्विक रिवीजन आप देख लो। शेड्यूल 6 में हमने देखा था कि डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल होती है ना, डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल होती है और ये लॉज बनाती है डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल, और उन लॉ को गवर्नर एसेंट देते हैं एंड then वो लॉ इन एरियाज पे इंप्लीमेंट होते हैं। इनके पास थोड़े थोड़े से राइट होते हैं, जैसे लैंड, मैरिज, डिवोर्स, जो छोटे छोटे सब्जेक्ट्स हैं, कुछ माइनर माइनर सब्जेक्ट्स इन लोगों के पास में रहते हैं जिनके बेसिस पे ये लॉ बनाती है और वो लॉ तभी इंप्लीमेंट होते हैं जब गवर्नर एसेंट देते हैं। क्लियर है? जिसे अभी भी क्लियर नहीं हो तो do refer the video of schedule 5 and schedule 6, आपको पूरी इमेज क्लियर हो जाएगी। Now what is the objective of PESA Act? अब वापस PESA Act की बात करते हैं। What are its objective? To extend the provision of Part 9 of the Constitution relating to the Panchayat to the scheduled areas with certain modification. With certain modification, Panchayat के जो प्रोविजंस है उनको इंप्लीमेंट करना scheduled areas में with certain modification, to provide self rule for the bulk of tribal population, to have village governance with participative democracy and to make Gram Sabha a nucleus of all activities. ठीक है, हम चाहते थे कि वहां पे भी पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी हो और ग्राम सभा एक न्यूक्लियस होगी, ग्राम सभा के पास मेजर पावर होगी और वो ग्राम सभा के अकॉर्डिंग सारे फंक्शंस होंगे। इस एक्ट को जब हम डिटेल में समझेंगे तब आपको इस वाली चीज पे और क्लैरिटी होगी। To evolve a suitable administration framework consistent with the traditional practice, to safeguard and to preserve the tradition and custom of tribal communities.
कोशिश ये थी कि बेसिकली कि इनके जो कस्टम्स वगैरह हैं वो भी चलते रहे, प्लस जो इंडिया में जो बाकी पूरे कंट्री में जो एक्ट्स और लॉज बन रहे हैं, जैसे पंचायती राज इंस्टीट्यूशन का पूरे इंडिया में जो एप्लीकेबल हो रहा है, साथ साथ में वो भी एप्लीकेबल होता रहे। सो धीरे धीरे जो हमारे बीच में गैप है वो भी कम होता रहेगा, प्लस इनकी जो ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस है, कस्टम्स हैं, ये भी प्रिजर्व रहेंगी। आप इनको भी फॉलो कीजिए और जो पार्लियामेंट लॉ बना रही है उनको भी फॉलो कीजिए। एक तरीके से एक बैलेंस अप्रोच है, इसलिए विद सर्टेन मॉडिफिकेशन करके पेसा एक्ट इंप्लीमेंट किया गया, ठीक है। Panchayat Extension मतलब एक्सटेंशन टू Scheduled Areas, जो एक्ट है उसको एक एक्सटेंडेड फॉर्म में Scheduled Areas में इंप्लीमेंट करना। क्लियर है, नेम से ही आपको समझ में आ रहा है। To empower panchayat to appropriate with specific power conducive to the tribal requirements and to prevent panchayat at the higher level from assuming the power and authority of panchayat at the lower level to the Gram Sabha. ज़्यादा से ज़्यादा पावर ग्राम सभा को देना, हायर लेवल के मुकाबले ग्राम सभा के पास ज़्यादा पावर देना, क्योंकि ग्राम सभा में ही मेन लोग रहते हैं, ग्राम सभा में ही उस पूरे ट्राइबल कम्युनिटी के लोग पार्टिसिपेट करेंगे, है ना, तो वहां पे ज़्यादा पावर देना, प्लस ये अपना गवर्नेंस बहुत अच्छे से कर सके, keeping in the mind of tribal requirement, keeping in the mind of tribal requirements. Now what are the features of the act? हमने ऑब्जेक्टिव देखे एक्ट के, आप एक्ट्स को, एक्ट को समझ चुके हैं कि इसके पीछे का रीजन क्या था, मैंने आपको ब्रीफ में इंट्रोडक्शन दे दिया है। Now we will talk about features of the act. Now what are the feature? A state legislation on panchayat in the scheduled area shall be in consonance with the customary law, social, religious practices and traditional management practice of community resources. ठीक है, वही वाली बात है कि स्टेट लेजिस्लेशन के थ्रू ये एक्सटेंड होगा एंड मतलब state legislation on panchayat in schedule area shall be in consonance with customary laws, क्योंकि ज़्यादातर हमने देखा था जब हम पंचायत के प्रोविजंस पढ़ रहे थे, अगर आपको ध्यान हो तो, तो हमने बात करी थी कि पार्लियामेंट ने सिर्फ एक स्ट्रक्चर प्रिपेयर कर दिया है, बाकी सारी चीज़ें उन्होंने किस पे छोड़ दी है, स्टेट लेजिस्लेचर पे छोड़ दी है। तो स्टेट लेजिस्लेचर जब इस एक्ट को और एक्सटेंड करेगा, ठीक है, इन एक्ट्स के थ्रू जब स्टेट लेजिस्लेचर इनको जब पावर देगा तो स्टेट लेजिस्लेचर इनके कस्टमरी लॉ, सोशल कस्टम, इन सबको ध्यान में रखते हुए इन्हें पावर डिवॉल्व की जाएगी, हो सकता है इन्हें ज्यादा पावर डिवॉल्व की जाए। A village shall ordinary consisting of a habitation of a group or habitation or a helmet of or a group of helmet comprising community and managing in the affairs in accordance with traditions and customs. What do you mean by hamlets? Hamlets means a small human settlements. ठीक है, जहाँ एक विलेज क्या है, विलेज वही है जहाँ पे एक छोटी सी, एक छोटा अमाउंट ऑफ पॉपुलेशन जहाँ पे रह रही हो और वो अपने ट्राइबल अफेयर्स, अपने जो अफेयर्स है in accordance with the traditions and custom, जो ट्राइबल विलेज होगी, जो ट्राइबल कम्युनिटीज की जो विलेज होगी, वो अपने जो मैटर्स हैं वो अपने कस्टम्स और रिलीजन, कस्टम ट्रेडिशंस के अकॉर्डिंग मैनेज करेंगे। नॉट रिलीजन, अपने कस्टम्स एंड ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग वो अपने अफेयर्स मैनेज करेंगे। Every village shall have a Gram Sabha consisting of a person whose names are included in the electoral rolls for Panchayat at the village level. अब आपको पता है कि ग्राम सभा क्या है। ग्राम सभा में वो सारे मेंबर्स हैं जिनका कि इलेक्टोरल रोल्स में नाम होता है, और इलेक्शंस की एज क्या है, वोट डालने की एज क्या है, 18। तो 18 और 18 प्लस वाले जितने भी लोग हैं वो सारे ग्राम सभा के पार्ट हैं। ये वाली चीज भी आपको क्लियर है। ग्राम सभा सेम है जो हमने सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में पढ़ी थी और अभी की ग्राम सभा, ये सब सेम है। Every Gram Sabha shall be competent to the safeguard and preserve the tradition and custom of people, their cultural identity, community resources and customary mode of dispute resolution. हर ग्राम सभा कोशिश यही करेगी कि वो अपने कस्टम एंड ट्रेडिशंस को मेंटेन करके रखे, और कोई डिस्प्यूट होगा तो वो customary mode of dispute resolution, अपने कुछ कस्टम्स रिलीजन के अकॉर्डिंग उनके कुछ अपने अपने लॉज रहते हैं। आपको भी पता है कि ट्राइबल पॉपुलेशन के जैसे हर रिलीजन में हर कास्ट में कुछ कुछ अपने अपने लॉज होते हैं। ये आपको भी पता है कि मतलब ये आप लोगों को भी पता है कि आपके घर में हो सकता है किसी अलग वे से पूजा होती हो, किसी के यहाँ कोई अलग वे से पूजा होती हो, किसी के घर में कोई डिफरेंट रूल हो, किसी दूसरी कम्युनिटी के घर में जाएंगे तो वहाँ कुछ डिफरेंट रूल होगा, होते हैं ना। तो ये कोशिश करते हैं कि अपने custom, customary mode of dispute resolution या अपने कस्टम्स और उनके अकॉर्डिंग ही कोई अगर डिस्प्यूट है तो वैसे ही रिजॉल्व कर लेंगे, क्योंकि ये सारे लगभग लगभग एक जैसे लोग हैं। Every Gram Sabha shall approve of the plan, programs and project for social and economic development before they are taken up for the implementation by the panchayat at the village level. अब ग्राम सभा के पास में देखो कितनी पावर है कि कोई भी प्लान्स प्रोग्राम्स है जो कि पंचायत इंप्लीमेंट करेगी, जो कि पंच और ये लोग जो इंप्लीमेंट करेंगे, जो कि पंचायत इंप्लीमेंट करेगी, उसको पहले ग्राम सभा अप्रूव करेगी, ठीक है। Approve of the plan, program, project for the social and the economic development before they are taken, taken up by the implementation by panchayat at village level. Gram Sabha पूरे प्लान्स को अप्रूव करेगी, सारी चीजें देखेगी जो कि पंचायत इंप्लीमेंट करने वाली है। तो यहाँ पे ग्राम सभा के पास में बहुत ज्यादा पावर है, मतलब real powers lies with the people, real power lies with people, ठीक है, lies with people, real power lies with the people. Be responsible for the identification of the beneficiaries under poverty alleviation and other program. अब ग्राम सभा देखेगी कि कौन-कौन से बेनिफिशियरीज हैं, जैसे कोई पावर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स वगैरह चल रहा है तो ग्राम सभा देखेगी कि हाँ ये इस कैटेगरी के अंडर आ रहे हैं, इन्हें वाकई में मुआवजा मिलने की ज़रूरत है। तो ग्राम सभा ये सारी चीज़ें डिसाइड करती है। ग्राम सभा में ये सारे डिबेट्स एंड डिस्कशंस होते हैं, वहाँ पे पूरी एक कम्युनिटी बैठ के ये सारी चीज़ें डिसाइड करती है। एंड ग्राम सभा में जितने भी वोटर्स हैं they are the part of Gram Sabha. सिर्फ पंच और सरपंच नहीं होते ना ग्राम सभा में। ग्राम सभा मीन्स जितने भी वोटर है। Gram Sabha is a legislative wing, Gram Sabha is a legislative wing. Every panchayat at the village level shall be required to obtain the Gram Sabha certification of the utilization of fund for the above plans, program and project. ये देखो कितना इंपॉर्टेंट है, कितनी इंपॉर्टेंट लाइन है और कितना ब्यूटीफुल है। अगर हम लोग शेड्यूल ट्राइब्स और scheduled areas को हम देखें तो ट्राइबल पॉपुलेशंस को कितनी ज़्यादा यहाँ पे ऑटोनॉमी दी गई है, क्योंकि वो अपने अकॉर्डिंग डेवलपमेंट कर सके। Every panchayat at the village level shall be required to obtain a Gram Sabha, obtain a Gram Sabha a certification of utilization of fund. Gram Sabha certified करेगी कि हाँ आप फंड्स ऐसे यूटिलाइज कीजिए, उन्हें कुछ भी फंड्स मिलेंगे तो आप फंड्स ऐसे यूटिलाइज कीजिए। मतलब रियल पावर बेसिकली पीपल के पास में है। यहाँ से वोटिंग से डालने, सिर्फ वोट कास्ट करने के अलावा भी यहाँ पे रियल पावर है लोगों के पास में, रियल डेमोक्रेसी हम यहाँ पे देख रहे हैं। क्लियर है? द रिजर्वेशन ऑफ सीट्स, अब यहाँ पे रिजर्वेशन ऑफ सीट्स की बात की गई है तो सीट्स जैसा कि हमने देखा था, जो हमने पंचायत, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के जब हम आर्टिकल्स देख रहे थे तब मैंने आपको रिजर्वेशन का पूरा बहुत अच्छे से समझाया था। तो रिजर्वेशन सेम वैसा ही रहेगा, लेकिन इसमें एक चीज एक्स्ट्रा आपको ध्यान रखनी है कि 50% जो सीट्स रहेगी, 50% seats shall be reserved by SC community, shall be reserved for SC community, sorry, shall be reserved for SC community. अगर 100 सीट्स है तो 100 में से 50 सीट्स इनकी, अगर पच-, अगर 26 सीट्स है तो आधी सीट्स इनकी, ठीक है, 12 सीट्स है तो 6 सीट्स उनकी, 50% seats will be for the SC level. और अगर हम चेयरमैन पर्सन पे चल जाएं, ठीक है, और अगर हम चेयरमैन पर्सन पे चल जाएं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे चल जाएं, तो सारी सीट्स किसके लिए है? सारी सीट्स एससी के लिए है, सारी सीट्स एसटी के लिए है। The state government may nominate such scheduled tribe which have no representation in the panchayat at the intermediate level और at the panchayat at the district level, but such nomination shall not exceed 1/10 of the total members to be elected in the panchayat. अब मान लीजिए कि जैसे कि ट्राइब्स के अंदर भी सब ट्राइब्स होती है ना, जैसा कि मैंने बताया था कि हम, हम लोग भी अगर हम मेजॉरिटी पॉपुलेशन को देखें तो एक कास्ट के अंदर से बहुत सब कास्ट हम लोग निकाल देते हैं ना, ये चीज़ सबको पता है, बहुत नॉर्मल फिनोमेना है। कास्ट ऐसी चीज़ है जो इंडियंस को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कास्ट एंड रिलीजन हम सब बहुत अच्छे से समझते हैं। तो एक कास्ट के अंदर से हम सब कास्ट निकाल देते हैं ना, एक रिलीजन के अंदर से हम बहुत सारे सब रिलीजन्स निकाल देते हैं। तो वैसे भी इन ट्राइबल पॉपुलेशन के अंदर बहुत सारी सब ट्राइबल पॉपुलेशन है। अब मान लीजिए इन सब एक tribal population, tribal as a whole बात करते हैं हम, ठीक है, अब इनके अंदर है सब tribal population, सब ट्राइबल पॉपुलेशन। अब इनमें से कोई सी ऐसी ट्राइब है, इस सब ट्राइब पॉपुलेशन में से कोई ऐसी ट्राइब है, मान लो कोई ट्राइब है जिसका कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है, जिसका रिप्रेजेंटेशन नहीं हुआ है, तो सिर्फ और सिर्फ जितनी भी टोटल सीट्स है, मान लीजिए 50 सीट्स है, तो 50 का 50 का वन टेंथ, वन टेंथ सीट्स इनके लिए रिजर्व की जाएगी। कितनी? सिर्फ और सिर्फ वन टेंथ सीट इस कम्युनिटी के लिए, इस सब ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए रिजर्व की जाएगी। इतनी बात क्लियर है। और चेयरपर्सन एट द डिस्ट्रिक्ट और जो इंटरमीडिएट लेवल रहता है वो एससी कम्युनिटी के लिए, एसटी कम्युनिटी के लिए ही रिजर्व रहता है। क्लियर है? देखो यहाँ पे, The reservation of seats in scheduled areas in every panchayat shall be in proportion to the population of the communities for whom reservation is sought to be given under Part 9 of the Constitution. However, the reservation for scheduled tribe shall not be less than one half of the total number of seats. Further, all the seats of chairperson of panchayat at all the levels be reserved for the scheduled tribes. अब जितने भी चेयरपर्सन होंगे वो सारी सीट्स एससी कैटेगरी के लिए ही होगी। चेयरपर्सन, चेयरपर्सन एससी कैटेगरी के लिए भी होंगे। और ये वन टेंथ वाला भी आप समझ गए कि जिस ट्राइबल पॉपुलेशन को रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला है तो जितनी भी टोटल सीट्स है उसमें से सिर्फ और सिर्फ one tenth, one tenth seats, one tenth seats उनके लिए है, टेन परसेंट सीट्स उनके लिए रिजर्व्ड है। ठीक। The Gram Sabha or the Panchayat at the appropriate level shall be consulted before making the acquisition of land in scheduled areas for development projects and before resettling or rehabilitating the person affected by such projects in scheduled areas. अब बेसिकली आपको ये पता है कि गवर्नमेंट को डेवलपमेंटल फंक्शंस करने के लिए लैंड एक्वायर करने पड़ते हैं ना, कुछ भी काम होता है तो गवर्नमेंट लैंड एक्वायर करती है। तो अगर गवर्नमेंट इनके एरिया से अगर लैंड एक्वायर कर रही है तो ग्राम सभा से कंसल्ट करना ज़रूरी है, ग्राम सभा से कंसल्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि आप यहाँ पे हम देख रहे हैं कि आजकल फॉरेस्ट वगैरह भी क्लियर हो रहे हैं और ये लोग फॉरेस्ट में रह रहे हैं। अगर मान लीजिए किसी कारणवश वहाँ से ये इनका डिस्प्लेसमेंट कर रहे हैं, इन्हें दूसरी जगह सेटल कर रहे हैं, तो ग्राम सभा का कंसल्टेशन ज़रूरी है। अगर सरकार अगर इनकी लैंड एक्वायर करती है तो किसका कंसल्टेशन ज़रूरी है? ग्राम सभा का। एंड ग्राम सभा में सारे लोग आते हैं जो कि वोट डाल रहे हैं। ठीक है। The planning and management of minor water bodies in scheduled areas shall be entrusted to panchayat at appropriate level. अब जो माइनर बॉडीज है, तालाब वगैरह है ना, उन सारा का सारा उनको मेंटेन करने की जिम्मेदारी ये सब पंचायत लेवल पे रहती है। The recommendation of Gram Sabha और the panchayat at the appropriate level shall be mandatory for grant of prospecting licence of mine mining lease for minor for minor minerals in scheduled areas.
अब बेसिकली इन दोनों पॉइंट में ये कहा गया है कि अगर आप फॉरेस्ट एरियाज में जाएंगे तो वहाँ कुछ माइनिंग्स वगैरह की रहती है, ठीक है, कुछ माइनिंग्स वगैरह का कुछ रहता है, कुछ मिनरल एक्सट्रैक्ट करना होता है, और अगर ये शेड्यूल एरिया में आ रहे हैं तो इनको ग्राम सभा से पूछना पड़ेगा, ग्राम सभा की रिकमेंडेशन जरूरी है सरकार को, तभी लाइसेंस मिलेगा उनको, क्योंकि वहाँ पे जाना है, उनके एरिया में जाना है एंड then ये एक्सट्रैक्ट करना है। एक मूवी है बहुत अच्छी, देख सकते हो अगर लगे तो, थोड़ी सी पुरानी है, चक्रव्यूह करके मूवी है, एक बार देखिएगा उसको, आपको समझ में आ जाएगा डेवलपमेंट ऑफ होम, किसका डेवलपमेंट हो रहा है देश में, क्या सिर्फ कैपिटलिस्ट का हो रहा है, क्या ट्राइबल पॉपुलेशन को डेवलपमेंट नहीं है, वो क्यों, वो क्यों हम लोगों से अलग ही है। जितनी भी डिबेट्स और ये कॉन्फ्लिक्ट्स है उससे एक आपको एक बस एक सोचने का पर्सपेक्टिव मिलेगा, और मूवीज वगैरह देखनी अच्छी भी लगती है ना, तो एक बार देखिएगा, ठीक है। The prior recommendation of the Gram Sabha or the Panchayat at the appropriate level shall be mandatory for grant of concession for the exploitation of minor minerals by auctions. Minerals वगैरह में सारे के सारा आपको ग्राम सभा से पूछना पड़ेगा, ठीक। और एक बुक भी है राहुल पंडिता के द्वारा, ठीक है, हेलो बस्तर, ऑनलाइन मिल जाएगी आपको अगर आप देखेंगे तो। ज़्यादा मोटी नहीं है, एक पतली बुक है, इसमें कुछ एक्सट्रीम थॉट्स भी है, उस एक्सट्रीम थॉट्स पे मत जाना, लेकिन इफ़ यू कैन रीड, अगर आपके पास में टाइम हो तो आप इसमें देख सकते हैं कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में कि कैसे निट बनी रहती है, कैसे एक्सप्लॉयटेशन होता है, और एक अलग पर्सपेक्टिव है। हाँ, ये थोड़ा सा एकदम बहुत से डिटेल में जाना है, बहुत डिटेल में चली जाती है ये बुक, तो एकदम आप उस थॉट पे मत जाइएगा, लेकिन एक अलग सोचने का नजरिया मिलेगा। If you have time then read by Rahul Pandita. अगर आपके पास में टाइम है तो पढ़ लीजिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। ये अच्छी बुक है तो मैंने बता दिया, एक्स्ट्रा बुक्स भी पढ़ते हैं ना हम लोग कॉलेज लेवल पे, सो अगर आपको अच्छी लगे so do read that book. While endowing panchayat in scheduled areas with such power and authority as may be necessary to enable them to function as an institution of self-government, a state legislature shall ensure that the panchayat at the appropriate level and the Gram Sabha are endowed specially with. अब स्टेट लेजिस्लेचर पंचायत को इनको कौन-कौन सी पावर देंगे, यहाँ पे जो PESA Act के तहत जो Panchayat Extension हुआ है इनमें कौन-कौन सी पावर देंगे ताकि वो फंक्शंस अच्छे से कर सके, उस पर बात करते हैं। The power to enforce prohibition और रेगुलेट और restrict the sale of consumption of any intoxicant, कुछ भी ऐसी चीजें, ठीक है, ये ग्राम सभा के पास में पावर रहेगी कि कौन-कौन सी चीज़ें वहाँ बिकनी चाहिए, कुछ भी इंटॉक्सिकेंट चीज़ें या फिर कोई ऐसी चीज़, ठीक है, जैसे लीकर वगैरह का भी, ये सब ग्राम पंचायत में ग्राम सभा के पास में पावर रहेगी कि क्या है उन्हें अपने एरिया में फॉलो करना है, बैन करना है, ये आप देख लीजिए। The ownership of minor minor forest produce, ठीक है, जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस है उससे रिलेटेड।
The power to prevent alienation of land in the scheduled areas and to take appropriate action to restore any unlaw-, unlawfully alienated land of scheduled tribe. Now what is alienated land? Alienated land मतलब गवर्नमेंट कोई लैंड हमसे एक्वायर कर लेती है फॉर डेवलपमेंटल पर्पस, या कोई प्राइवेट इंटरप्राइज, अ, एक्वायर कर लेती है, तो वो लैंड देना नहीं देना, ठीक है, अगर वो इलीगली हुआ है तो एलिनेटेड लैंड को वापस कैसे लेना, ये सारी चीज़ें, ठीक। The power to manage village market, जो छोटे-छोटे गांव में बाजार लगते हैं उनको मैनेज करने का। The power to exercise control over money lending to the scheduled tribes, जो उनका मनी रिलेटेड मैटर है, मनी लेंडिंग कैसे देना है रुपए, ठीक है, वो सारा मैटर ग्राम सभा, ग्राम सभा को पावर दी गई है। The power to exercise control over the institution and functionaries in all social sectors, जो अदर इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे एनजीओज वगैरह, क्या है मैनेज करना है, आने देना नहीं आने देना, सब आप उनके ऊपर है। The power to control local plans and resources for such plans including tribal sub plans, plans वगैरह बनाना करना, ठीक। The state legislation shall contain safeguard to ensure that panchayat at the higher level do not assume and the state legislature shall contain the safeguard to ensure that panchayat at the higher level do not assume the power and authority of any panchayat at the lower level of a Gram Sabha. Basically इसमें ये बात कही गई है कि ग्राम सभा के पास में रियल पावर हो, ऊपर के जो, ऊपर के जो लेवल है वो ऐसा नहीं हो कि वो ज़्यादा पावर अज्यूम कर ले ग्राम सभा के कंपैरिजन में। The state legislature shall endeavour to follow the pattern of sixth schedule of the constitution while designing the administrative arrangement in panchayat at, at district level in scheduled areas. अब जैसे सिक्स शेड्यूल में डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल थी, तो स्टेट लेजिस्लेचर को कोशिश करना है कि जो सिक्स शेड्यूल है, जैसे वहाँ पे उन्होंने सिक्स शेड्यूल का एक स्ट्रक्चर बनाया है, वैसे ही यहाँ पे भी वो लोग इम्प्लीमेंट करें एट डिस्ट्रिक्ट लेवल, वैसा ही कुछ मॉडल वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मेंटेन करने का कोशिश करे। वो स्टेट लेजिस्लेचर का पार्ट है, वो जैसा करना चाहेंगे, इसका कोई कंपलसरी नहीं है, वो स्टेट लेजिस्लेचर का मैटर है, ठीक है। अलग-अलग स्टेट अपने अपने हिसाब से देख लेंगे। एंड बेसिकली इस पॉइंट में यही कहा गया है, जो लास्ट पॉइंट है, it is saying the same thing, आप एक बार पढ़ लीजिए। It is saying the same thing कि जब ये एक्ट लागू हुआ तो एक साल तक अगर कोई भी जो पुराने प्रोविजंस चल रहे थे, जो भी पुराने प्रोविजंस चल रहे थे जो इस एक्ट को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे थे, वो एक साल तक चल सकते हैं, ठीक है। ये वही वाली बात है जो हम कर चुके हैं, इसमें कुछ भी नया नहीं है। आई होप आपको पेसा एक्ट समझ में आया होगा। बेसिकली आपको ये समझना है कि ट्राइबल पॉपुलेशन हमसे बहुत ज़्यादा अलग है, उनको इसलिए ऑटोनॉमी दी गई है ताकि वो अपना डेवलपमेंट अपने ट्रेडिशंस कस्टम्स को ध्यान में रखते हुए कर ले और साथ-साथ वो इंडिया की बाकी सारी पॉपुलेशन के साथ असिमिलेट हो जाए, हमसे घुल मिल जाए धीरे धीरे, preserving their tradition and culture. इसलिए उन्हें थोड़ी सी ऑटोनॉमी दी गई है। और हमने फिफ्थ शेड्यूल में बात करा था कि वहाँ पे पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर के कोई एक्ट्स वगैरह लगते हैं तो वो मॉडिफाइड होके लग जाते हैं। तो जब सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट वहाँ पे इंप्लीमेंट करना था तो पेसा एक्ट ऑफ 1996 के थ्रू से किया गया। इसमें हमने देखा कि ग्राम सभा के पास उन्होंने थोड़ी सी ज़्यादा पावर दी है, प्लस साथ में वो अपने ट्रेडिशन और कस्टम्स को भी मैनेज कर सकते हैं, इसलिए उन्हें ज़्यादा ऑटोनॉमी दी गई है। तो basically seventy third constitution amendment act का कुछ मॉडिफाई करके पेसा एक्ट के फॉर्म में अप्लाई किया गया। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।